Hey guys, welcome back to the technical classes. तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले कि हम हमारी 3ds max की फाइल को FBX में एक्सपोर्ट कैसे करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमें अपलोड भी कर सकते हैं और हमारा चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम ये देखेंगे कि हम इसको FBX में कन्वर्ट क्यों करते हैं। तो हम इसको FBX में कन्वर्ट अलग-अलग यूजेस के लिए करते हैं। जैसे कि पहला यूज़ हो गया कि हमें अगर इसको यूनिटी में यूज़ करना हो, अनरियल इंजन में यूज़ करना हो, तो हम इसको FBX में कन्वर्ट करते हैं। सेकंड चीज़ होगी कि यहाँ पर AR VR के लिए, तो अगर हम कुछ AR VR project पर काम कर रहे हैं और हमें इसकी ज़रूरत पड़े FBX file की, तो हम वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। AR VR का काम भी हम यहाँ पर यूनिटी में और अनरियल इंजन में कर सकते हैं। थर्ड चीज़ यहाँ पर होगी कि आप अगर मोबाइल में अपना मॉडल देखना चाहते हैं तो आप इसको FBX में कन्वर्ट करके मोबाइल में अलग-अलग सॉफ्टवेयर्स की हेल्प से आप इसको देख सकते हैं। फोर्थ चीज़ यहाँ पर हो गई कि यहाँ पर अगर आप इसको दूसरे किसी सॉफ्टवेयर में अपलोड करना चाहते हैं या फिर इंपोर्ट करना चाहते हैं तो वहाँ पर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि इसको हम FBX में कन्वर्ट कैसे करते हैं। तो FBX में कन्वर्ट करने से पहले यहाँ पर हमें फालतू की चीज़ें यहाँ पर डिलीट कर देनी है। जैसे कि ये हो गया, प्लेन को डिलीट कर देना है, कैमरा हो तो कैमरा को डिलीट कर देना, और यहाँ पर हमें कोई भी फालतू की चीज़ दिखे उसको डिलीट कर देना है। जैसे कि यहाँ पर वीरे प्लेन भी हो सकता है और बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। तो इसको डिलीट करने के बाद अगला काम हमारा ये आता है कि हमें इस पूरी ज्योमेट्री को सेलेक्ट करना है। इस पूरी ज्योमेट्री को सेलेक्ट करना ज़रूरी है। अगर आप इस पूरी ज्योमेट्री को सेलेक्ट नहीं करेंगे तो जब आप इसके अगली स्टेप में एक्सफॉर्म करेंगे तो आपकी ज्योमेट्री पूरी डिस्टॉर्ट हो सकती है, मतलब कि पूरी ज्योमेट्री भी अलग-अलग शेप की हो सकती है। तो आप यहाँ पर इसको पूरी को सेलेक्ट कर लीजिएगा और इसके बाद यहाँ पर इस पर राइट क्लिक करके इसको कर दीजिएगा I convert to editable poly. तो ये यहाँ पर सभी चीज़ें इसकी Editable Poly में कन्वर्ट हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर अगला काम है, यहाँ पर यूटिलिटीज़ में आकर यहाँ पर हमें कर देना है रीसेट एक्सफॉर्म और यहाँ पर रीसेट सेलेक्टेड कर देना है। तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि आपकी ज्योमेट्री जब आप FBX में इसको एक्सपोर्ट करोगे तो ये डिस्टॉर्ट नहीं होगी, मतलब कि ये अलग-अलग नहीं दिखेगी। या हो सकता है कि जब हम इसको FBX में कन्वर्ट करें तो ये इसका बेस बड़ा हो जाए, इसका ड्रोर है वो बड़ी हो जाए, छोटी हो जाए, तो ये हो सकती है, ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पर हमें इसको रीसेट एक्सफॉर्म करना बहुत ही ज़रूरी है। इसके बाद यहाँ पर हमें अगला काम ये करना है कि इस ज्योमेट्री को सेलेक्ट करना है। ज्योमेट्री को सेलेक्ट करके हमें यहाँ पर इसको ग्रुप कर देना है। ग्रुप करने से सही रहता है, आप आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इसको ग्रुप भी कर सकते हैं, अनग्रुप भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इसको ग्रुप कर देता हूँ और यहाँ पर इसका नाम डाल देता हूँ टेबल।
तो यहाँ पर कुछ ऐसा मैंने नाम नाम डाल दिया इसका टेबल। इसके बाद इसको सेलेक्ट करके रखूँगा। और यहाँ पर हमें कुछ चीज़ें याद रखनी है कि सबसे पहली चीज़ ये है कि यहाँ पर इसका जो टेक्सचर है वो स्टैंडर्ड में ही होना चाहिए। इसकी टेक्सचरिंग हमें स्टैंडर्ड में ही करनी है। अगर आप किसी दूसरे सॉफ्टवेयर की हेल्प से करते हैं, जैसे कि वीरे हो गया, कोरोना हो गया, अगर आप इनमें इसकी टेक्सचरिंग करते हो तो यहाँ आपको दिक्कत आने वाली है। आपका टेक्सचर वो जब आप FBX में कन्वर्ट करोगे वहाँ पर नहीं दिखेगा और आपको यहाँ पर स्टैंडर्ड मटेरियल ही यूज़ करना है। तो आपको यहाँ पर ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो यहाँ पर हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर जाएंगे फाइल में। फाइल में जाके यहाँ पर जाएंगे हम एक्सपोर्ट में। एक्सपोर्ट में जाके यहाँ पर हम एक्सपोर्ट करेंगे इसको। तो एक्सपोर्ट हम करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हमें फाइल का नाम दे देना है, जैसे कि मैं यहाँ पर इसको दे देता हूँ टेबल, और यहाँ पर इसको मैं ले लेता हूँ डेस्कटॉप पे और यहाँ पर इसको FBX में सेव कर देता हूँ। तो सेव करने के बाद यहाँ पर हमारे सामने ये पैनल खुलेगा। तो यहाँ पर हम अलग-अलग चीज़ें देख सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर ट्रायंगुलेटेड मेश मेश चाहिए, जैसे कि हमें ज़रूरत पड़ती है अनरियल इंजन में, तो यहाँ पर आप ट्रायंगुलेट यूज़ कर सकते हैं। आप ये देखने के लिए इसके डॉक्यूमेंटेशन को भी देख सकते हैं, अनरियल इंजन के, यूनिटी इंजन के, इनके डॉक्यूमेंटेशन को भी देख सकते हैं। इसके बाद सेकंड ये आ गया कि अगर आपको एनिमेशन भी चाहिए तो आप यहाँ पर इसकी सेटिंग्स पर अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पर हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन है। और यहाँ पर मैंने एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पर आपको एम्बेडेड मीडिया को ऑन रखना है, यहाँ पर इसको ऑन रखना है। इसको ऑन अगर आप नहीं रखोगे तो आपका टेक्सचर दिखेगा नहीं जब आप इसको FBX में कन्वर्ट कर दोगे। तो यहाँ पर हमको ये ऑन रखना है, ध्यान रखना है यहाँ पर। इसके बाद यहाँ पर आप इस आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग यूनिट भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर सेंटीमीटर्स पर जाकर यहाँ पर आपकी रिक्वायरमेंट है, वैसे जैसे फीट है वहाँ पर आप ये रख सकते हैं। तो मैं इसको ऑटोमेटिक ही कर देता हूँ। और यहाँ पर आप इसका एक्सिस चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि आपको बाइनरी चाहिए या फिर आस्की चाहिए तो आप बाइनरी रखिएगा इसको। और इसके बाद आपको कर देना है यहाँ पर ओके। तो आपकी फाइल यहाँ से एक्सपोर्ट हो जाएगी FBX के अंदर। तो यहाँ पर हमें एक चीज़ दिख रही है कि यहाँ पर जो हमारा मटेरियल है, जो मैंने मटेरियल यूज़ किया है, ये मैंने वीरे यूज़ किया है। तो मुझे यहाँ पर अभी टेक्सचर नहीं है यहाँ पर, तो मुझे दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि मेरा मॉडल प्लेन मॉडल ही है। आप आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आप यूज़ कर सकते हैं, खाली आपको स्टैंडर्ड मटेरियल ही यूज़ करना है। तो यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ ओके। तो अभी मेरी कोई दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि यहाँ पर मैंने बेस मटेरियल डाल रखा है सही से। तो यहाँ पर मैं ओके कर देता हूँ और इसके बाद यहाँ पर मैं वो फाइल मेरी ओपन कर देता हूँ FBX file. तो यहाँ पर मेरी FBX file बन चुकी है। तो जब मैं इस पर डबल क्लिक करूँगा तो मेरे अंदर विंडोज़ में 3D मॉडल व्यूअर है वो खुल जाएगा। ये विंडोज़ 10 में आजकल सब में आता है। तो अगर आपको इसमें नहीं दिख रहा है तो आप यहाँ पर ऑनलाइन जाकर 3D मॉडल व्यूअर में देख सकते हैं। तो यहाँ पर मेरा मॉडल कुछ ये ऐसा दिख रहा है मुझे।
तो आप भी ऐसा देख सकते हैं, आप इसको मोबाइल में भी देख सकते हैं। आपको E M B three D application download करनी है, उसमें आप इसको आराम से देख सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।